हे गाइस, चलिए देख लेते हैं आज की रेसिपी। आज मैं आपके साथ एक सब्जी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो आपको बहुत पसंद आने वाली है। बहुत से लोगों की कंप्लेन होती है मेथी कड़वी लगती है, बट इस तरीके से बनाओगे ना तो आपको बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी, साथ में सब्जी का स्वाद बहुत अच्छा आता है। दो बड़े चम्मच तेल गरम करना है, उसमें आप राई जीरा डाल दीजिए। जैसे ही क्रैकल होने लगे ना थोड़ा सा हींग भी डाल देना है। फिर एक प्याज लिया है जिसको मैंने एकदम बारीक बारीक कट कर लिया है, वो डालना है। प्याज को आपको एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पका लेना है। प्याज का कलर चेंज नहीं करना है अभी हमें, जस्ट थोड़ा सा पक जाए। फिर एक बड़ा चम्मच लहसुन है, एक हरी मिर्ची है, थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ अदरक है। आप चाहे तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हो। इसे भी हम प्याज के साथ भून लेंगे जब तक कि प्याज का कलर चेंज नहीं हो जाता, सारी चीज़ें बहुत अच्छे से पक नहीं जाती। अब यहाँ पे मैंने ये लिए दो बड़े आलू थे जिनको मैंने मीडियम साइज़ के पीसेस में कट कर लिया है। एक मिनट के लिए आलू को हम इसी तरीके से भून लेंगे प्याज के साथ में। फिर इसमें आपको नमक डाल देना है, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, वन फोर चम्मच हल्दी पाउडर। सारी चीज़ों को अच्छे से पहले आपको मिक्स कर लेना। मसाले जलने नहीं चाहिए। अगर आपको लगे ना मसाले जल रहे हैं तो बस उसी टाइम आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और अब आपको इसे पका लेना है जब तक कि आलू 60 टू 70 परसेंट कुक नहीं हो जाते। जब आलू 60-70 परसेंट तक कुक हो जाए ना, मतलब इसमें थोड़ी गुंजाइश रहनी चाहिए, तब आप इसमें डाल दीजिए दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं जिसको मैंने कट कर लिया है, वो डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। अब आपको इसमें डाल देना है दो चम्मच धनिया जीरा पाउडर। अगर आप धनिया जीरा अलग अलग डाल रहे हो तो एक चम डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डाल दीजिए, आधा चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच मैंने नॉर्मल लाल मिर्ची पाउडर डाली है ताकि सब्जी में तीखा बनाए। कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर का कलर अच्छा होता है पर इसमें तीखा बहुत कम होता है। अब कवर करके इसे पका लेंगे जब तक कि टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाते। जब कुछ इस तरीके से टमाटर एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो जाए ना बस, तब आपको इसमें डाल देना है दो कप भर के मेथी। मेथी को आपको कट करके नमक वाले पानी से वॉश करना है, उसके बाद एकदम ड्राई कर लेना, पानी नहीं रहना चाहिए। वो अगर आप डालोगे ना तो मेथी बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी। मेथी डालने के बाद आपको ढक्कन नहीं लगाना है, इसे ऐसे ही पका लेना है दो से तीन मिनट जब तक कि मेथी बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाती। जब मेथी बिल्कुल अच्छे से पक जाए ना तब आप इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाल दीजिए और मिक्स कर लीजिए। और ये देखिए आपकी बहुत ही टेस्टी सी आलू मेथी की सब्ज़ी तैयार है। ना तो मेथी का रंग काला पड़ा है और सब्ज़ी का स्वाद इतना ज़्यादा अच्छा आता है ना, जब आप इसे ट्राई करोगे ना तब आपको पता चलेगा कि कितनी अच्छी ये सब्ज़ी बनती है। तो एक बार ट्राई ज़रूर करना और कमेंट करके मुझे बताना आपको ये कैसा लगा।
और आज।
आज का वीडियो का शाउट आउट जाता है Maryam Gulzar from Pakistan. Thank you so much इतने अच्छे अच्छे कमेंट करने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।